Welcome back to your YouTube channel Captain P Kumar. और आज जो मैं जवाब देने वाला हूं आपका एक दो क्वेश्चंस हैं। Number one question is what is the cost of cadet pilot program, and दूसरे मेरे दोस्त का क्वेश्चन है कि is it a good idea to take loan for cadet pilot program. दोनों दोनों ही बहुत अलग क्वेश्चंस हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि भी कॉस्ट कितनी होती है cadet pilot program के लिए। तो cadet pilot program it is completely depends on the airline कि भाई उसका क्या स्टैंडर्ड है, वो किस तरीके से आपको ट्रेनिंग देना चाहते हैं, वो क्या आपको ट्रेनिंग देना चाहते हैं and what kind of charges they are going to ask. अब इसकी अगर एवरेज कॉस्ट की हम बात करते हैं, अपनी इंडियन एयरलाइंस की बात करते हैं या हम फॉरेन एयरलाइंस की भी बात करते हैं, तो पहले अपन इंडियन एयरलाइंस की बात कर लेते हैं। तो एवरेज कॉस्ट जो है वो आपकी 80 लाख से सवा करोड़ के बीच आती है। हाँ जी, बिटवीन 80 लैक्स टू 1.25 सीआर आती है आपकी। उसमें सारी चीजें जैसे सीपीएल भी उसमें होता है, टाइप रेटिंग भी एयरलाइंस कराती है, ground classes, everything from zero to hero आपकी एयरलाइंस आपको करा के देती है। अब बात आती है कि इसमें डिफरेंस, वो हम किसी और वीडियो में बात करेंगे कन्वेंशनल और cadet pilot program के बारे में। यहां पर हम जो बात करेंगे वो बात करेंगे जैसे जो दूसरे मेरे दोस्त की क्वेरी थी कि is it a good idea to take a loan for cadet pilot program. तो ये एक बहुत ही you know, सदा हुआ सवाल कह सकते हैं और इसके जवाब भी बहुत डिफरेंट हो सकते हैं। रीजन, अब जैसे let's say for an example एक करोड़ रुपए की बात करते हैं, तो इज इट योर ड्रीम कि आप इसे हर कीमत पर पाना चाहते हैं, या आप अपनी लाइफ सेटल करना चाहते हैं, या आप एक बिजनेसमैन है कि नहीं यार मैं एक करोड़ रुपए लगाऊंगा, एक करोड़ रुपए लगा के तो मेरा चलता हुआ बिजनेस है, अगर मैं उसमें इन्फ्यूज करता हूं तो मेरे को रेट ऑफ रिटर्न बहुत अच्छा आ जाएगा, मैं एक करोड़ से चार साल में या पांच साल में दो करोड़ बना लूंगा, है ना। या मेरे को उसका कोई लेना देना नहीं है, मेरे को एक फिक्स्ड इनकम और अच्छी लाइफस्टाइल चाहिए। तो इस पर प्रायोरिटी वाली बात आ जाती है कि आप उस एक करोड़ को या आपके लिए वो एक करोड़ कितना इंपॉर्टेंट है या उसको आप किस डायरेक्शन से देखते हो, क्योंकि पैसे की बहुत सारी डेफिनेशंस होती हैं, that depends on your eyes. अब चलो हम बात करते हैं कि एक करोड़ के रेट ऑफ रिटर्न की बीइंग अ PILOT. तो आप जो cadet pilot में पैसा लगाते हो एक एवरेज सैलरी अगर मान ली जाती है दो लाख रुपए अगर एवरेज सैलरी मानी जाए तो आप जो है बारह महीने में आप पच्चीस लाख रुपए कमा लेते हो। तो ऑन एन एवरेज, क्योंकि ठीक है मैं नहीं कह रहा कि आप चौथी साल में कैप्टन बन गए, ठीक है बन जाते हैं लोग तीन साल में अमूमन कप्तान, अगर आप प्रॉपर प्लानिंग के साथ करते हो तो आपकी सैलरी चार से पांच लाख हो जाती है। लेकिन उसको भी आप छोड़िए समय पर, लेकिन ये होगा कब, जब आप जो है एज ए इंडक्ट हो जाओगे junior first officer with any airline. लेकिन अभी तो आप जीरो हो तो आपको ट्रेनिंग करने में भी दो साल लग सकते हैं, ढाई साल लग सकते हैं। हालांकि एयरलाइन का प्रोसेस फास्ट होता है तो आप दो साल तो कम से कम मानिए ही मानिए, दो से तीन साल आपके लगेंगे। जो बैंक्स हैं जिनसे आप लोन लोगे वो आपका कोर्स पूरा होने के बाद आपकी जो है इंस्टॉलमेंट चालू करती हैं। लेकिन बहुत सारी बैंक्स होती हैं जो इंटरेस्ट आपसे लेती हैं पहले ही, लेकिन जब आप एजुकेशन लोन या cadet pilot program टाइप की जब आप लोन लेते हो तो ज़्यादातर बैंक्स आपको टाइम देती हैं कि भाई जब आपका कोर्स फिनिश होगा आइदर उसके एक साल बाद या उससे पहले अगर आपकी जॉब लग जाती तो जॉब तो आपकी हंड्रेड परसेंट लगी ही हुई है, लेकिन ड्यू टू एनी रीजन जैसे कोरोना हुआ, ठीक है, तो ये तो सबको पता था, ये रोज नहीं होता, तो आप तीन से चार साल में आप रिकवर कर देते हो once you get inducted with the airline. तो अब आप समझिए, अब आपको समझना पड़ेगा ये कि आपको चाहिए क्या। आप उस पैसे से पैसे बनाना चाहते हो, आप पैसे की नज़र से देख रहे हो, और या फिर डेफिनेटली अगर आप लोन ले सकते हो, आपको फाइनेंसेस का कोई इशू नहीं है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम नहीं है, तो cadet pilot program एक सिक्योर्ड चीज़ हो जाती है कि आपकी जॉब तो लग ही गई है, कोई एयरलाइंस इससे नकार नहीं सकती है, आपको एलओआई देती है पहले, है ना, तभी तो आप इतना पैसा दे रहे हो। अदरवाइज सेम यही ट्रेनिंग आप पचास से साठ लाख में कंप्लीट कर सकते हो, मैक्सिमम साठ लाख में, सत्तर लाख में कंप्लीट कर सकते हो। जो तीस से चालीस लाख का डिफरेंस है वो हम इसीलिए तो ज्यादा दे देते हैं क्योंकि हम सिक्योर्ड हैं यहाँ पर, और अपने हिंदुस्तान में सिक्योरिटी बहुत इंपॉर्टेंट है लाइफ में। तो ये आई होप कि आप अब डिसाइड कर पाएंगे कि आपको लोन लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। एज ए करियर अगर आप देख रहे हो तो डेफिनेटली इसमें कोई भी लॉस नहीं है, आपको लोन ले लेनी चाहिए, because this is a kind of investment which you are putting it on you, और उसके लॉन्ग टर्म में अगर आप देखोगे तो बहुत हाई रिटर्न्स हैं ही, क्योंकि चार साल के बाद तो आपकी लाइफ सेट है, आप कैप्टन हो। एंड uh, अब इस चीज में एक और चीज बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि do you love flying और you are doing it just for the money.
है ना। तो अगर आपकी पैशन मिल रही है तो देखो पैशन की कोई कीमत नहीं होती है, लेकिन अगर आप पैसे के बिहाफ पर करना चाहते हो कि नहीं यार मैं तो एक करोड़ लगाऊंगा इतना कमाऊंगा, तो फिर ऐसा नहीं है। इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें हैं जिसमें आप एक करोड़ रुपए लगा करके बहुत सारा पैसा कमा सकते हो। So choice is yours my friend. I hope I have given you the answer of your query. लेकिन फिर भी अगर कोई सवाल छूट रहा हो, आपके दिमाग में कोई कंफ्यूजन हो, प्लीज कमेंट बिलो और connect with me on my Instagram. Thank you so much. See you in cockpit soon. Take care yourself. Bye.